Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Mucor और Rhizopus के बीच में डिफरेंसेस के बारे में। वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो Mucor और Rhizopus से रिलेटेड वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ, वो वीडियो के लिंक मैं आपको कार्ड्स में दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे। तो वहाँ से पहले आप Mucor और Rhizopus के स्ट्रक्चर और उसके लाइफ साइकिल से रिलेटेड videos आप वहाँ से देख सकते हैं। इस वीडियो में मैं Mucor और Rhizopus के बीच के बेसिक डिफरेंसेस के बारे में बात करूंगा। ये डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में भी पूछे जाते हैं और आपके सिलेबस में भी Mucor और Rhizopus दोनों ही होंगे, तो उनके बीच के डिफरेंसेस आपको पता होने चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस साइड में मैंने Mucor का डायग्राम लिया है और इस साइड में मैंने Rhizopus का डायग्राम लिया है। तो Mucor में हम देखते हैं कि Mucor का जो थैलस है, ये पूरा थैलस है, Mycelium है। ये Mycelium कैसा होता है? अनडिफरेंशिएटेड होता है। इसमें बेसिकली दो पार्ट होते हैं। ऊपर का पार्ट होता है उसको हम एरियल पार्ट बोलते हैं और जो नीचे का पार्ट है उसको हम प्रोस्ट्रेट पार्ट बोलते हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली उसका एक विजुअल है। और यहाँ पर हम Rhizopus में देखते हैं तो Rhizopus में बेसिक तीन इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। जो सबसे ऊपर का पार्ट होता है उसको कहते हैं स्पोरेंजियोफोर। तो ये जो पार्ट है स्पोरेंजियोफोर है, ऊपर का पार्ट है जिस पर स्पोरेंजिया लगे रहते हैं। ठीक है, और एक पार्ट होता है स्टोलिन और तीसरा जो पार्ट होता है Rhizoids का पार्ट होता है। तो यानी कि इसमें तीन पार्ट हो गए, स्पोरेंजियोफोर, स्टोलिन और Rhizoids. ये तीन पार्ट हो गए बेसिकली। देखिए Mucor में क्या होता है, पहला पॉइंट तो ये हो गया कि इसका विजुअल हो गया, दूसरा पार्ट ये हो गया, दूसरा पॉइंट जो हो गया, तो पहले पार्ट में हमने ये देख लिया कि इसमें कितने पार्ट्स होते हैं। इसका Mycelium यहाँ पे दो पार्ट में है, एरियल और प्रोस्टेट सिस्टम, ठीक है, Mucor का, और Rhizopus में स्पोरेंजियोफोर, स्टोलिन और Rhizoids, ये तीन बेसिक पार्ट्स में डिवाइडेड रहता है। ठीक है, दूसरा हम समझते हैं जो Mucor होता है इसमें Rhizoids नहीं मिलते हैं, जो Rhizoids होते हैं इसमें एब्सेंट होते हैं। ठीक है, और यहाँ पर राइजॉइड एक पार्ट है, तो यहाँ पर Rhizoids जो होते हैं Rhizoids प्रेजेंट होते हैं, तो Rhizoids यहाँ पर देखने को मिलेंगे। Mucor के केस में Rhizoids नहीं मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आएगा कि Rhizoids जब यहाँ पे एब्सेंट हैं तो यहाँ पे जो फूड का एब्जॉर्प्शन जो होगा, जो फूड एब्जॉर्ब होगा यानी कि खाना वो लेगा तो खाना कैसे लेगा, यहाँ पे तो राइजॉइड हेल्प करेंगे फूड के एब्जॉर्प्शन में, यानी कि कोई भी न्यूट्रिशियस मटेरियल जिससे उसकी ग्रोथ होगी वो एब्जॉर्ब किससे होगा, राइजॉइड से होगा Rhizopus के केस में। और Mucor के केस में यहाँ पर जो पूरा Mycelium है या फिर ये जो नीचे का पार्ट है, प्रोस्टेट सिस्टम का जो पार्ट है, ये हेल्प करेगा फूड के एब्जॉर्प्शन में। तो ये बेसिक एक डिफरेंस हो गया।
अब हम इसके नेक्स्ट डिफरेंसेस को समझते हैं कि जो इसमें स्पोरेंजियोफोर्स होते हैं, यहाँ पे स्पोरेंजियोफोर हैं, वो Mucor के केस में क्या होता है, स्पोरेंजियोफोर सिंगली अराइज होंगे। यहाँ पे ये Mycelium है नीचे का, तो इस Mycelium में आप देखिए कि जो स्पोरेंजियोफोर हैं वो यहाँ से सिंगली अराइज हो रहे हैं। इस पार्ट से देखिए एक स्पोरेंजियोफोर निकला है और यहाँ से देखिए एक स्पोरेंजियोफोर निकला है, ये ग्रुप में नहीं अराइज होते हैं। तो ये Mucor के केस में कैसे होते हैं, सिंगली अराइज होते हैं, सिंगली मिलेंगे तो सिंगली अकर हम इसको लिख लेंगे, स्पोरेंजियोफोर के कंडीशंस है ये। Rhizopus में क्या होता है कि ये एक टफ्ट के फॉर्म में अराइज होते हैं, यानी कि अगर हम इस पार्ट से देखें तो स्टोलन जो है वो यहाँ पे इस पार्ट से जुड़ा हुआ है, ये स्टोलन आगे बढ़ जाएगा और यहाँ पे एक दूसरा पार्ट होगा जहाँ से ऐसे ऐसे करके स्पोरेंजियोफोर निकले होंगे और उसी के नीचे से ऐसे Rhizoids यहाँ पर लगे हुए रहेंगे। तो ये कंडीशन होगी। तो यहाँ पर Rhizopus में क्या होता है, स्पोरेंजियोफोर एक टफ्ट से, एक ग्रुप से अराइज होते हैं, वहाँ पे एक ग्रुप मतलब एक साथ में बहुत सारे स्पोरेंजियोफोर्स एक साथ में अराइज होते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, Mucor के केस में सिंगली मिलते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। नेक्स्ट हम समझते हैं कि यहाँ पर जो स्पोरेंजिया होते हैं, स्पोर, स्पोरेंजिया जब बस्ट करता है या स्पोरेंजिया से जब स्पोर्स का डिस्पर्सल हो रहा होता है, dispersal ऑफ स्पोर्स, तो ये जब स्पोर का डिस्पर्सल हो रहा होता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, Mucor के केस में वो स्पोर्स जो हैं वो कॉलुमेला से चिपके रहते हैं, एडेयर टू कॉलुमेला। देखिए कॉलुमेला का पार्ट ये होता है, इस पार्ट को हम कहते हैं कॉलुमेला, ये जो पार्ट है। तो ये जो ऊपर का यहाँ का जो पार्ट है, इस पार्ट को हम कह रहे हैं कॉलुमेला। तो इस पार्ट में क्या होता है, स्पोर्स जो होते हैं, स्पोरेंजिया यहाँ से ब्रेक कर जाती है, लेकिन फिर भी स्पोर्स जो होते हैं वो कॉलुमेला से चिपके रहते हैं, जबकि Rhizopus के केस में वो ऐसा नहीं रहता है। ठीक है, तो Rhizopus के केस में क्या होता है कि जैसे ही स्पोरेंजिया यहाँ से ब्रेक हुई वैसे ही स्पोर रिलीज हो जाते हैं, एयर के थ्रू रिलीज होने लगते हैं, डिस्पर्सल होने लगता है। लेकिन क्या होता है, Mucor के केस में जो डिस्पर्सल होता है वो उतना तेजी से नहीं होता है, थोड़ा सा देर में होता है, क्योंकि कॉलुमेला से स्पोर चिपके रहते हैं। हालांकि डिस्पर्सल इसमें भी एयर के थ्रू होगा, डिस्पर्सल सॉरी एयर के थ्रू होगा, लेकिन उतना तेजी से नहीं होता है जितना कि Rhizopus के केस में देखने को मिलता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। तो इसके बाद का जो नेक्स्ट पॉइंट है वो यहाँ पर हम देखते हैं कि इसके sexual Reproduction की कंडीशन में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपने देखा होगा, जैसे मैंने वीडियो में पहले भी बता चुका हूँ कि स्पोरेंजिया आपस में फ्यूज करते हैं और वहाँ से एक जाइगोस्पोर का फॉर्मेशन होता है। दोनों ही कंडीशन में सेम तरीके से बनेगा, जाइगोस्पोर का फॉर्मेशन होता है, लेकिन जाइगोस्पोर के जो फॉर्मेशन के बाद की जो स्टेज है, क्योंकि यहाँ पर मैंने बताया था आपको रिडक्शन डिवीजन मिलता है, तो रिडक्शन डिवीजन मिलने की और उसके जो रेस्टिंग फेज है, तो रेस्टिंग फेज दोनों ही में मिलेगी, resting stage मिलेगी और एक रिडक्शन डिवीजन होगा यानी कि meiosis होगा। तो दोनों ही केस में हम समझ लेते हैं कि हम देखें तो Rhizopus के केस में क्या होता है, जैसे ही जाइगोस्पोर बनता है, जाइगोस्पोर बनेगा वो resting stage में जाएगा यानी कि रेस्टिंग कंडीशन में जाएगा और उसके बाद रिडक्शन डिवीजन देखने को मिलेगा। ये तो होता है Rhizopus के केस। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, Mucor के केस में क्या होता है कि जाइगोस्पोर का फॉर्मेशन होता है और उसके बाद में यहाँ पर रिडक्शन डिवीजन देखने को मिलेगा और उसके बाद में इसकी resting stage आती है। तो ये बेसिक डिफरेंसेस हैं Mucor और Rhizopus के बारे में। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपने वीडियो Mucor और Rhizopus के नहीं देखे हैं तो मैं फिर से उसको बता दूं कि उनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं, तो आप वहां से जाके भी उस वीडियो को देख सकते हैं। Thank you, thanks for watching.